हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Mitsubishi PLC programming का सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करना है और कहां से डाउनलोड करना है। उसके बाद हम देखेंगे मित्सुबिशी के HMI design करने के लिए सॉफ्टवेयर को कहां से डाउनलोड करना है और उसको कैसे इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सॉफ्टवेयर के साथ में हम किस किस तरह के प्रोग्राम को बना सकते हैं। मतलब यदि हमारे पास कोई हार्डवेयर पीएलसी नहीं है और कोई हार्डवेयर HMI नहीं है तो हम किस किस तरह के प्रोग्राम को बना के रन कर सकते हैं, सिमुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैंने एक HMI को भी डिज़ाइन किया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग एक प्रोग्राम को भी बनाया हुआ है। ठीक है, ये प्रोग्राम सिमुलेशन में चल रहा है, मेरे पास कोई हार्डवेयर पीएलसी नहीं है और ये HMI भी सिमुलेशन में ही चल रहा है। इस HMI के साथ में इस पीएलसी को कनेक्ट किया गया है बाय सिमुलेटर। ठीक है ना, कोई हार्डवेयर HMI की ज़रूरत नहीं होती है। PLC programming सीखने के लिए सिर्फ दो सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है, उनके बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। अब देखिए, आप इस HMI को थोड़ा सा ध्यान से देखिए, यहाँ पर भी एक एलईडी दी हुई है जो कि एक सेकंड के बाद ऑन, एक सेकंड के बाद ऑफ होती है। ठीक है, यहाँ पर इसमें मैंने एक टाइमर यूज़ किया हुआ है, वो टाइमर अपनी वैल्यू को कंप्लीट करने के बाद ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाता है और कंटिन्यू फिर से ज़ीरो से रन हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर भी देखिए तीन टाइमर मैंने यूज़ करे हुए हैं, एक टाइमर यहाँ पर भी यूज़ करा हुआ है। यहाँ पर आप देखोगे तो मैंने एक ट्रैफिक लाइट का प्रोग्राम बनाया हुआ है। ट्रैफिक लाइट देखिए, पहले यहाँ पर एक रेड सिग्नल आता है, फिर थोड़ी सी देर के लिए येलो सिग्नल आता है, उसके बाद फिर से ग्रीन सिग्नल आ जाता है। ठीक है, फिर ग्रीन के बाद फिर थोड़ी सी देर के लिए येलो सिग्नल आएगा और उसके बाद फिर से फिर यहाँ पर देखिए आप रेड सिग्नल आ जाएगा। ठीक है ना, तो ये भी एक ट्रैफिक लाइट का यहाँ पर मैंने प्रोग्राम बनाया हुआ है, उस प्रोग्राम को मैंने यहाँ पर बनाया है और ये एक HMI design करी है। ठीक है ना, आप यहाँ पर देखोगे तो PLC learning point, उसके बाद welcome लिखा हुआ आता है, फिर PLC learning point लिखा हुआ आता है। तो इसके लिए भी मैंने एक छोटी सी प्रोग्रामिंग करी हुई है। यहाँ पर आप देखोगे छब्बीस पाँच तेईस और दस बज के चौदह मिनट का टाइम हो रहा है, तो HMI में भी वही टाइम शो हो रहा है। ठीक है ना, आगे देख लेते हैं ये जो एलईडीज़ दी हुई है ये ऑन कैसे होती है। तो यहाँ पर देखिए, यदि हम कोई एक वैल्यू को डालते हैं, जैसे मैं यहाँ पर डालता हूँ वन ज़ीरो नाइन फाइव, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ बिट ऑन होती है। आप देखोगे तो ये यहाँ पर बिट ऑन हो रही है। ठीक है, यहाँ पर भी यदि मैं कोई वैल्यू डालता हूँ, वन वन डाल देता हूँ, तो उसके हिसाब से भी यहाँ पर कोई ना कोई बिट ऑन होती है। वन वन एक डेसिमल नंबर है, उसको यदि हम बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो इस तरह से ये एलईडी ऑन होती है। ठीक है, ये एलईडी आप देखोगे तो इस तरह से रोटेट हो रही है और ये वाली एलईडी इस तरह से रोटेट हो रही है। अब देखिए, हमको यदि ये सारी एलईडी को ऑन करना है तो हम यहाँ पर डेसिमल वैल्यू क्या डालेंगे, तो उसके लिए हमको बाइनरी पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये सारी जो वन और ज़ीरो है ये सारी एलईडी है। ठीक है ना, तो इस एलईडी के लिए हम यहाँ पर देखिए थ्री टू सेवन सिक्स सेवन यदि डालते हैं तो सारी एलईडी ऑन हो जाती है और एक एलईडी ऑफ होगी। ठीक है, तो एक बार हम यहाँ पर प्रैक्टिकली इस वैल्यू को डाल के देख लेते हैं। Three two seven six seven, three two seven six seven, एक बार इंटर करते हैं, आप देखिए यहाँ पर ये सारी एलईडी ऑन हो गई है और एक एलईडी ऑफ है, ठीक है। ये एलईडी इस तरह से रोटेट होती रहती है। यदि इसके लिए भी सारी एलईडी को ऑन करना है तो इसके लिए भी हमको three two seven six seven value को डालना पड़ेगा, सेवन। फिर मैं एक बार इंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर भी ये सारी एलईडी ऑन हो चुकी है, लेकिन ये वाली एलईडी इस तरह से रोटेट हो रही है और ये वाली एलईडी इस तरह से रोटेट हो रही है, ठीक है। टाइमर का भी आप इसमें देखोगे तो इन तीनों टाइमर की जो टाइमिंग है, इनके जो रोटेशन की जो स्पीड है वो तीनों की अलग अलग है ना। तो इस तरह का प्रोग्राम हम बिना पीएलसी और बिना HMI हार्डवेयर के बना सकते हैं। अब देख लेते हैं इसका थोड़ा सा प्रोग्राम, उसके बाद हम देखेंगे इसका सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करना है। तो देखिए इस प्रोग्राम में मैंने यहाँ पर कंपेयर इंस्ट्रक्शन भी यूज़ करे हुए हैं, मूव इंस्ट्रक्शन यूज़ करे हुए हैं, रीसेट के लिए भी इंस्ट्रक्शन यूज़ किया हुआ है। उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पर मैंने टाइमर भी यूज़ करे हुए हैं। इसी प्रोग्राम में मैंने रोटेट लेफ्ट और रोटेट राइट के इंस्ट्रक्शन भी यूज़ करे हुए हैं। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए एस एम एट थाउजेंड एक बिट भी मैंने यूज़ करी हुई है। Timer T two, T three, T four मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। एक special memory bit S M four one two भी यहाँ पर यूज़ करी हुई है। कुछ काउंटर भी मैंने यहाँ पर यूज़ करे। तो ये इस तरह से पूरा एक प्रोग्राम बनाया है। उस प्रोग्राम के बाद ये प्रोग्राम इस तरह से रन होता है और इस प्रोग्राम की HMI इस तरह से बन पाएगी, ठीक है ना। आने वाले वीडियोस में हम टाइमर क्या होता है, स्पेशल मेमोरी बीट क्या होती है, काउंटर क्या होता है, किस किस तरह से हम प्रोग्राम बना सकते हैं, वो सारे देखने वाले हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं मित्सुबिशी की ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। तो सबसे पहले हम गूगल पर सर्च करेंगे एफ ए ग्लोबल, मेलसेक लिख सकते हैं या मित्सुबिशी लिख सकते हैं या डायरेक्ट एफ ए ग्लोबल भी हम सर्च करेंगे तो यहाँ पर फैक्ट्री ऑटोमेशन का एक पेज ओपन होता है। इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो मित्सुबिशी की एक ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होती है। इसी वेबसाइट के थ्रू हम Mitsubishi PLC और HMI के सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमको डाउनलोड में जाना है, उसके बाद हमको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है तो फिर एक बार सॉफ्टवेयर पर क्लिक करना है। आगे देखिए हमको यहाँ पर कंट्री चूज़ करना है। मैं इंडिया का रहने वाला हूँ इसलिए यहाँ पर इंडिया सर्च करूँगा। आप यदि किसी और कंट्री से हैं तो आप किसी और कंट्री पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हमको पीएलसी का प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है तो एक बार हमको यहाँ पर कंट्रोलर पर क्लिक करना पड़ेगा और उस, उसके बाद हम मेलसेक क्यू सीरीज़ पर क्लिक करेंगे, क्योंकि मेलसेक क्यू सीरीज़ की प्रोग्रामिंग ही हम आने वाले वीडियोज़ में सीखने वाले हैं, ठीक है ना। कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। इसमें देखिए हमको यहाँ से स्क्रॉल अप करना है और सबसे ऊपर जाना है। यहाँ पर हमको gx work 3 के नाम से एक सॉफ्टवेयर मिलेगा। मेरे पास gx work 3 भी है और जी एक्स वर्क 2 भी है, लेकिन फ्यूचर के हिसाब से हमको gxwork 3 में प्रोग्रामिंग करना और gxwork 3 की प्रैक्टिस करने में फ़ायदा है। यहाँ पर देखिए gxwork 3 वर्जन 1, इसका जो टाइप और मॉडल है वो इस तरह से दिखाया गया है। इसका वर्जन है 1.095। यदि हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से सॉफ्टवेयर डाउनलोड स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना।
देखिए इस सॉफ्टवेयर की जो साइज़ है वो है 1.5 पॉइंट फाइव जी बी। अभी मैं इस सॉफ्टवेयर को पॉज कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास ये सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डाउनलोड है और इंस्टॉल है, ठीक है। तो आप यहाँ से gxwork 3 download कर सकते हैं। उसके बाद हमको HMI का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, तो HMI पर हमको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखोगे GT Designer 3 version 1 GOT 2000 के लिए, ठीक है। तो इसका जो वर्जन है ये है 1.295H और इसकी साइज़ ये है। इसको हम यहाँ पर यदि एक बार क्लिक करते हैं तो इसका भी सॉफ्टवेयर यहाँ से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना। ये इस तरह से देखिए GTD 3 2000 के नाम से एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता है। ये सॉफ्टवेयर एक जिप फाइल होती है, इसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसके अंदर जो सेटअप फाइल होती है उसको हमको रन करवाना होता है। रन करवाने के बाद जैसे जैसे वो यस और नो के ऑप्शन आते हैं हमको यस करना है। उसके बाद ये सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाते हैं। इन सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए हमको प्रोडक्ट की की ज़रूरत पड़ती है। यदि आपके पास कोई पहले से, अ, gxwork 3 का कोई सॉफ्टवेयर है, पहले से मित्सुबिशी का कोई सॉफ्टवेयर है, तो उस सॉफ्टवेयर की, अ, प्रोडक्ट की को डाल के आप इन सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। अदरवाइज़ यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो मिलते हैं gxwork 3 को कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे करना है, तो आपको कहीं से भी प्रोडक्ट की इसकी मिल जाती है। सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बाद यदि सिमुलेशन नहीं हो पाता है तो आपको मित्सुबिशी की, अ, ऑफिशियल वेबसाइट से जाके ये सॉफ्टवेयर वापस इंस्टॉल करना है। उससे आपका जो सॉफ्टवेयर का जो वर्जन है वो वर्जन अपडेट हो जाएगा, ठीक है। वर्जन कौन सा है, आप करंट वर्जन कौन सा यूज़ कर रहे हो, उसके लिए आप हेल्प में जाके वर्जन इन्फॉर्मेशन के थ्रू आपका वर्जन चेक कर सकते हो। यदि आपका वर्जन लेटेस्ट वर्जन है तो आपका सिमुलेशन ज़रूर होगा, यदि आपका कोई पुराना वर्जन है तो सिमुलेशन में हो सकता है कोई दिक्कत आए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे पीएलसी और HMI के सॉफ्टवेयर को सिमुलेट कैसे करना है और दोनों सॉफ्टवेयर को कम्युनिकेट कैसे कराना है और प्रोग्राम कैसे बनाना है। सो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।